हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों। दोस्तों मैं Karamjit Bawa, आपका फ्रेंड, आज आपके सामने एक काफ़ी अच्छी वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों आपको पता है कि मैं जो नेटवर्किंग इंडस्ट्री में गलत कंपनियां हैं, जो झूठ फैलाती हैं, बेईमानी से धंधा करती हैं, जो नेटवर्करों का शोषण करती हैं, या जो नेटवर्कर लोगों को, भोले भाले लोगों को लूटते हैं, मैं उनके खिलाफ वीडियो बनाता रहता हूँ। आज भी एक ऐसी कंपनी के खिलाफ वीडियो बनाती हूँ जो काफ़ी नामी है, पर वो कंपनी कैसे अपने लीडरों को लेबर करवाती है, कैसे उनका शोषण करवाती है और कैसे बेवकूफ़ बनाती है और अपने लीडरों की बेइज्जती कैसे करती है, मैं वो आपके सामने साबित करूंगा। तो दोस्तों मैं आपका फ्रेंड Karamjit Bawa आपके सामने फिर आया हूं और अपने चैनल यूट्यूब Karamjit Bawa के ऊपर। ये वीडियो IMC कंपनी की है। IMC कंपनी में अगर कोई बंदा लीडर IMC छोड़ के वापस चले जाए तो समझ लो उसके उससे गुनाह हो जाता है, इतना बड़ा गुनाह हो जाता है, उसकी इतनी बेइज्जती करते हैं, इतनी बेइज्जती करते हैं, आप समझ नहीं पाओगे, सोच नहीं पाओगे। मैं आपको लाइव दिखाऊंगा, लीडरों से बात करवाऊंगा, उनकी रिकॉर्डिंग सुनाऊंगा और लाइव दिखाऊंगा। दोस्तों बस आपने क्या करना है, ये वीडियो एंड तक बने रहना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो Like करना है और साथ में अगर आपको कुछ और कंटेंट चाहिए या कुछ चीज़ें चाहिए या आप कुछ भी बताना चाहते हो मुझे कमेंट करो या मेरे नंबर पे व्हाट्सएप करो, मुझे कॉल करो। और ये वीडियो पूरा घुमाओ फुलाओ तां जो कंपनियों की सच्चाई लोगों के, ऐसी कंपनियों की सच्चाई लोगों के सामने आए। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देखो हुआ क्या था। 28 अक्टूबर, आज 30 अक्टूबर है। 28 अक्टूबर को मैं अपनी Facebook पे कुछ कर रहा था, कुछ मेरे IMC के फ्रेंड हैं, उनकी लगातार पोस्टें आ रही थी, लगातार पोस्टें आ रही थी कि वो बंदा IMC वापस आ गया, वो बंदा IMC में वापस आ गया। पर साथ में IMC में वापस आया, अच्छी बात है, लोग लोग जा रहे हैं, छोड़ के आ रहे हैं, जा रहे हैं, कोई बुराई नहीं है। जब IMC में वापस आया तो साथ में उनकी जो लफ्ज़ लिखे होते थे वो सबके एक जैसे लिखे होते थे, जो उनके लीडर थे उन सबके एक जैसे लफ्ज़ होते थे, तो वो लफ्ज़ दूसरी कंपनी को बदनाम करते थे, खास करके वेस्टीज को। और वेस्टीज को सभी कंपनियां क्यों टारगेट करती हैं ये भी मैं आज बताऊंगा, क्योंकि वेस्टीज काफ़ी अच्छी कंपनी है, काफ़ी नाम है उनका और काफ़ी अच्छा ग्रुप वेस्टीज में काम कर रहा है और अपना जीवन मतलब बड़ी अच्छी अर्निंग कर रहा है, बड़ा अच्छा पैसा कमा रहा है और कंपनी 10 से ज़्यादा देशों में जा चुकी है, इंटरनेशनल हो चुकी है। ये हमारे लिए मान की बात है, सम्मान की बात है, ठीक है। पर कई कंपनियां दूसरे को बदनाम करके अपना धंधा चलाना चाहती हैं। आपने पहले देखा ओके ने बड़ा बदनाम किया, इसी तर्ज पे आज IMC कर रही है। तो मैं चाहूँगा अगर आज पहली बार आए हो मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन बटन दबाओ और देखो मैं आपके सामने वो सारे सबूत पेश करता हूँ। ये मेरी वीडियो लंबी हो सकती है इसलिए मैं शायद इसको 2 से 3 पार्ट में बनाऊंगा। आपने हर का पार्ट मिस नहीं करना और एंड तक देखना है। तो मैं आपके सामने IMC की कंपनी के और उनके लीडरों के जो निकाब हैं वो उतारूंगा और दिखाऊंगा वो कैसे काम करते हैं और किस तरह लोगों का शोषण करते हैं। बस आप बने रहो और देखो, हम स्टार्ट करते हैं। ये देखो, मैं अपने फ़ोन पे लेके चलता हूँ आपको। हाँ जी दोस्तों, दोस्तों ये देखो मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। मैंने Facebook से स्क्रीनशॉट ले लिए थे। मैंने ये मतलब ये IMC नाम का पोस्टर फोल्डर बना रख लिया मैंने। अब ये देखो, ये है, ये Facebook पे थी, मैंने नाम छुपा रखा है उन भाई साहब का जिन्होंने Facebook पे अपने ये पोस्ट डाली थी। उन्होंने ये पोस्ट डाली है, उन्होंने लिखा क्या है, वेलकम IMC। तीन साल पहले विकास चौधरी जी IMC छोड़कर वेस्टीज में गए थे, पर वेस्टीज के घटिया क्वालिटी के प्रोडक्ट बेकार रिजल्ट देखकर विकास चौधरी जी दोबारा IMC बिजनेस में ज्वाइन होते हुए। विकास चौधरी का कहना था कि IMC जैसे प्रोडक्ट, IMC जैसा सिस्टम किस्मत वालों को मिलता है। दोस्तों, जब कोई आपकी टीम कंपनी को छोड़ के जाता है, अगर वो वापस आ रहा है तो हमें उसका वेलकम करना चाहिए। ये मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, इसने बोला वेस्टीज के घटिया प्रोडक्ट, ठीक है। अब एक चीज़ सोच के देखो, ये विकास चौधरी जी की बेइज्जती कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? मैं साबित करूंगा कैसे। ये इसने पहले फ़ोटो डाल रखी थी, ये ऊपर लिखा हुआ था। उसके बाद ये इन्होंने दूसरी फ़ोटो डाल रखी है कि तीन साल पहले IMC छोड़कर वेस्टी में गए थे, power of the IMC product, आज तीन साल बाद IMC का सिस्टम और प्रोडक्ट की क्वालिटी को देखकर IMC में वापस आए विकास जी। ये विकास जी हैं और IMC की टी शर्ट डाली हुई है और उनकी वाइफ है। ये Facebook पे ये ऐसे बहुत सारे लीडर जो इनके IMC में वापस आए कि नहीं आए वो नहीं मालूम, उनको ऐसे ये प्रमोट कर रहे हैं। तो दोस्तों, मेरा ये वीडियो बनाने का पर्पज़ है कि वेस्टीज छोड़ के, IMC छोड़ के ये भाई साहब वेस्टीज आए, इन्होंने काम किया, मेरे बहुत अच्छे ये दोस्त हैं। तो इस ये पोस्ट देखने के बाद मैंने उनको कॉल की, विकास जी को। जब कॉल की तो वो मैं आपको सुनाऊंगा इस वीडियो में कि उन्होंने क्या बोला। उसके बाद कॉल के दौरान उन्होंने मुझे बोला कि वो पोस्ट मुझे सेंड कर दो। मैंने उनको वो पोस्ट सेंड की। ये व्हाट्सएप है, आज तारीख हो चुकी है, ये देखो तीस अक्टूबर हो चुकी है, ये अट्ठाईस अक्टूबर की बात है। तो मैंने विकास जी का अभी नाम सर्च कर रहा हूँ, विकास, तो ये देखो ऊपर ही आ गया विकास चौधरी। ये विकास चौधरी जी हैं जो IMC में दोबारा वापस गए हैं और इन्होंने IMC का मतलब लोगो भी लगा रखा है अपनी डीपी की जगह पे। चलो अब मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ क्योंकि मेरे काफ़ी अच्छे फ्रेंड है, मैं थोड़ा पीछे जाऊँगा। मैं जा रहा हूँ, ये ऊपर देखो डेट आ रही है सताईस जुलाई।
और मेरे जितने भी नंबर सेव हैं मेरे पास, उन सबको मैं रोज़ गुड मॉर्निंग विशेज भेजता हूँ, ठीक है। कोई मुझे रिप्लाई करते हैं कि नहीं करते, मैंने ये रिज़ल्ट ले रहा हूँ, कोई भी वो भी वीडियो भेज रहा हूँ। तो हुआ क्या, विकास जी ने मुझे 28 जुलाई को एक मैसेज डाला कि करमजीत जी ब्रॉडकास्ट ग्रुप से मेरा नंबर हटा दो। मैंने कहा ओके सर, क्या हो गया? मैंने ये पूछा, मेरा काम नहीं है इसलिए। वो कहते हैं कि मेरा काम नहीं है। मैं कहा इट्स ओके, ठीक है भाई, फ्रेंड हो, कई बार मैसेज डिस्टर्ब कर रहे हैं तो हम हटा दिया मैंने। मैंने किया अब क्या कर रहे हो? वो कहते हैं कि मैं तलाश जारी है। ये कब की है? ये देखो 28 जुलाई की ये मेरी चैटिंग है उनके साथ। चलो उसके बाद मेरा कोई मैसेज नहीं गया। फिर मैं कोई भी कंपनी अगर यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ तो मैंने मैसेज भेजे, तो मैंने फोर सेज के ऊपर वीडियो बनाई, तो उन्होंने मुझे पूछ, पूछा फोर सेज बंद हो गई। मैंने कॉल की, मैंने कॉल की, कॉल करने के बाद उनसे बात हुई। तो अब उसके बाद चलो आगे चलते हैं, ये सेमी डायरेक्ट पे बनाई, तो उन्होंने मुझे 28 सितंबर को IMC गुड भेजा और ये मैसेज मैंने पढ़ा नहीं। उसके बाद उन्होंने फिर 7 अक्टूबर को मुझे IMC गुड भेजा, गुड IMC गुड मॉर्निंग। तो मैंने क्या किया, इसके ऊपर उनको कॉल कर ली। वो उन्होंने बोला कि हाँ मैं IMC कर रहा हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, 28 अक्टूबर को मैंने उनको फ़ोन किया और फ़ोन करके मैंने उनसे ये जो Facebook की पोस्ट है इसके बारे पूछा। उन्होंने जो भी बोला वो मैं रिकॉर्डिंग आगे सुनाऊंगा। पर उसी वक्त 28 अक्टूबर को मैंने कोई दस साढ़े दस बजे कॉल की थी उनको, और ग्यारह बज के पचपन मिनट में उन्होंने मुझे एक वीडियो भेज दी, Shivkant Mishra personal Zoom meeting. अब ये मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ बिजनेस। ये शिवकांत मिश्रा जी जो IMC छोड़ के, ये मेरी Facebook है, IMC छोड़ के शिवकांत मिश्रा जी जो वेस्टीज में आए हैं, उन्होंने लुधियाना से एक पर्सन को और ज्वाइन किया। वो भी मैं आगे वीडियो में डालूंगा क्या बोले हैं। ये मैं सब दिखाना क्या चाहता हूँ, ये देखो मैंने पोस्टें भेजी हुई हैं उनको, तो उन्होंने मुझे क्या बोला, आप इसका जवाब दो भाई वीडियो बनाकर, थैंक्स। ये विकास जी की चैटिंग है, ये विकास चौधरी जी की चैटिंग पढ़ा रहा हूँ मुझे कि एक तरफ तो विकास चौधरी जी IMC गए और IMC उनको क्या कर रही है, बदनाम कर रही है। क्योंकि वो बोलते हैं ना, पंजाबी बोलते हैं मत, पत्थर चट के मच्छी वापस आ रही है। भाई वो आया आपके साथ, उसके साथ काम करो, उसका नाम बदनाम तो ना करो, ये उसके प्रोडक्ट गलत थे। अब वो प्रोडक्टों के बारे क्या बोला ये बाद में दिखाऊंगा। ये उन्होंने मुझे वीडियो भेजी उसी दिन 28 जुलाई की है, और जब मैंने पोस्टें भेजी थी, ठीक है। मैंने पहले कॉल की, पोस्टें मैंने 2 घंटे बाद भेजी, पर मेरी कॉल के दौरान उन्होंने मुझे ये वीडियो भेज दी कॉल के बाद।
उसके बाद बात करते हैं, अभी हम जाते हैं मैसेंजर पे, Facebook मैसेंजर। ये उन्होंने मुझे वीडियो सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप पे नहीं भेजी, Facebook मैसेंजर पे भेजी, ठीक है जी। ये देखो मैंने अपनी Facebook ऑन की, आज की Facebook है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। 30 अक्टूबर दस बज के सत्ताईस मिनट पे अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, अभी अट्ठाईस हो चुके हैं। तो मैं अभी जाऊँगा मैसेज पे। जब मैं मैसेज पे जाऊँगा सबसे ऊपर क्या है, विकास चौधरी, ठीक है जी, Facebook पे। अब ये देखो विकास चौधरी ने शिवकांत मिश्रा सबसे नीचे ये भेजी। अब ये मैं वीडियो बनाने का एक और पर्पज़ क्या है, उन्होंने लोग बोला कि वेस्टीज छोड़ के, जबकि विकास जी वेस्टीज तो काफ़ी पहले छोड़ चुके थे। ये देखो उन्होंने मुझे 11 नवंबर 2021 को रॉयल क्रू क्यू के मैसेज भेजे। उससे पहले सचिन बजाज की लाइव वीडियो भेजी, ठीक है। मैं उस वक्त बिन फिंत कर रहा था, 30 नवंबर 2020 को मैंने बिन फिंत भेजी, ठीक है। मेरा कहने का पर्पज़ क्या है कि ये IMC वाले कैसे कंपनी वाले बदनाम कर रहे हैं, सिर्फ वेस्टीज को टारगेट कर रहे हैं, जबकि विकास जी ने वेस्टीज तकरीबन तकरीबन 2021 से पहले, जबकि 11 नवंबर 2021 सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट में उन्होंने मैसेंजर पे मुझे रॉयल क्यू भेजा हुआ है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि विकास जी मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। मैं क्या साबित करना चाहता हूँ, इन्होंने ये रॉयल क्यू की बात नहीं की, 2021 नवंबर की बात है, आज अक्टूबर चल रहा है 2022, उनको साल से पहले वेस्टीज छोड़े हुए हो गया, पर आज क्या कर रहे हैं, वेस्टीज को ही बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इनके पीछे ये वेस्टीज को क्यों बदनाम कर रहे हैं, इनकी मनोदशा क्या है, मैं वो आपको समझाऊंगा। और मैंने IMC के एक लीडर से बात नहीं की उसी दिन, मैंने दो तीन लीडरों से बात की और दो तीन लीडरों ने मुझे जो बात समझाई, जो समझाया कि इनके पीछे एक पूरी IMC की टीम लगी हुई है, ऐसे जाली जाली पोस्टर डाल के लोगों को भ्रमित करने का, और IMC क्या कराती है वो सारा मैं ये दो से तीन पार्ट में वीडियो बनाऊंगा, आपको दिखाऊंगा ये IMC करती क्या है, ये IMC क्या करती है, कैसे करती है, कैसे लोगों को बेवकूफ़ बनाती है, ये दिखाऊंगा। और अपने जो उनके साथ लीडर जा चुके हैं कैसे उनको, उनका शोषण करती है, कैसे जो वापस जा चुके हैं उनकी बेइज्जती करती है मीटिंगों में, ये मैं सब साबित करूंगा। हाँ जी दोस्तों, देखा, ये थोड़ी सी वीडियो लंबी हो रही है। अभी तो मैंने आपको सिर्फ व्हाट्सएप पे विकास चौ-, चौधरी जी की मैसेंजर पे और पहले Facebook पे ऊपर उन्होंने क्या बोला वो दिखाया। इसके बाद मैंने विकास जी को कॉल की थी उसी दिन, और विकास जी ने कॉल के बाद मुझे वो दोनों मैसेंजर पे ऊपर जो मैंने अभी दिखाया मुझे सेंड किए। पर मेरा बार बार वीडियो का बनाने का पर्पज़ ये है कि IMC के मेरी और दो लीडरों से बात हुई, उन्होंने बताया अंदरली बात कि कैसे इनसे वो, अ, लेबर करवाते हैं, कैसे उनको सेलमैन बना के रखते हैं और कितनी ज़्यादा काम करने पे कितना कम पे आउट आता है वो भी दिखाऊंगा मैं।
और हेलीकॉप्टर एंट्री। दोस्तों IMC कैसे चलते ग्रुप चेंज कर देती है, कैसे अपलाइन की आईडियाँ सारी, अपलाइन का सारा ग्रुप डाउनलाइन को दे देती हैं, वो भी मैं लाइव रिकॉर्डिंग के माध्यम से आपको सुनाऊंगा। ठीक है, बने रहना, मेरी हर वीडियो देखना, आपको पूरी नॉलेज आ जाएगी क्या कैसे चलते हुए ग्रुप एक आईडी, अपलाइन आईडी, वो काम कर रहा है, वो काम करते करते दौरान उनने दो महीने चार महीने काम नहीं किया, तो चलता हुए उसका पूरा ग्रुप उसकी डाउनलाइन किसी और को जो इनकी फ्रेंड आईडी है, जो जिनके साथ इनकी बनती है, उनको चेंज करवा देते हैं। इसमें मैनेजमेंट कितनी इन्वॉल्व है, इस, इसमें इनके बड़े-बड़े लीडर कितने इन्वॉल्वमेंट है, वो सब मैं इनके लीडरों के जुबानी बताऊंगा। मैं इसके दो से तीन पार्ट बनाऊंगा, क्योंकि ज़्यादा लंबी जब वीडियो हो जाती है तो थोड़ी सी आ, लोग फ़ोन करते हैं, मुझे कॉल करते हैं कि लंबी वीडियो ना बनाओ, इसलिए मैं शॉर्ट में बना रहा हूँ। तो थैंक यू दोस्तों, बस बने रहना, मेरे अगले दो पार्ट भी देखना, एंड तक बने रहना, आपको मैं पूरी सच्चाई दिखाऊंगा। Thank you, thank you so much दोस्तों।